हेलो गाइज नमस्ते आप सभी को और आज देखिए हम आउला का चार डालने वाले हैं तो यह है पांच के जी आउला सबसे पहुनले हम इसको धो लेंगे अच्छे से तो देख लीजिए मिटी ओटी तो नहीं लगा था लेकिन फिर भी धो लिए हम और जो बड़ा साइज का ह और इसको हम 10 दिन के लिए धूप में रख देंगे नमक डालके और देख लीजिए यहां पर यह कितना पानी छोड़ा है नमक और इसको हम 10 दिन के लिए रख दिया इसके बाद जब पक गया तब हम इसको पानी से अलग किये और थोड़ा सा धूप दिखाएंगे जदा दे देख लिए सरसो पॉडर ये मेथी को ड्राइ रोस्ट कर लिए और पीस लिए ये सौफ है इसको भी ड्राइ रोस्ट और सरसो कैसे ही धूप में सुखा के पीसे हैं देखें सरसो थोड़ा ज्यादा मत्रा में लिया जाता है आचार में और नमक लेंगे और लालमिश पॉडर लेंगे और हल्दी पॉडर और देख लिजे उधर प्लास्टिक में रखके जवाईन और मंग्रेल यहीं मस इतना ही होता है मसाला और ज्यादा कुछ नहीं हाँ सबस मसाला डालेंगे आपके अचार कानशा जीतना और है उसके अंसार हम उसमें मसाला जड़ दालेंगे तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए गा और वीडियो अगर पसंद है तो लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना मत भुलिएगा दोस्तों आप लुग और वीडि अचार डलते हैं अप लोग को मेंट के इंतजार रहेगा हमको और देखिए में हस्बिन अचार कैसे मिला रहे हैं इसके पहले भी आउला का चार वहीं मिला थे और इस दर भी मेरे घर पे ज्यादा जैन्स लोग नहीं मिलाते हैं आप लोग को तो मालूम ही हम बता चुके हैं इसके पहले बता दिये हैं फिर भी बता रहे हैं और देख लीजिए देखिए कर दोस्तों आप लोग थोड़ा वाज सुनाए दिया होगा ट्रेक्टर मेरे रोड पे इंग घर आप लोग तो जानते ही हैं फिर भी आवाज आते रहते हैं क्या करें और देखिए अचार पे आप लोग फोकस कीजिए अचार देखिए कैसे कितना टेश्टी और यम्मी दिख रहा है उतना ही टेश्टी और यम्मी बना भी है तो आप लोग आईए मेरे घर हम आपको अचार जरू खिलाएंगे और देखिए फिर मसाला मिला के हम छट पे रख देंगे धूप में अन्य वीडियो में तब तक के लिए बाई आप लोग धियान रखिएगा टेक क्या थेंक यूद